फिल्म jailer को लेकर काफी खुश नजर आए थलाइवा, मुस्कुराते हुए कह गए बड़ी बात। Jailer ने मचाया तहलका, बड़े दिग्गज भी पहुंचे फिल्म देखने। क्रेज बढ़ा तो Rajinikanth भी पहुंच गए लखनऊ, बोले CM YOGI के साथ फिल्म देखने आया हूं। Superstar Rajinikanth की फिल्म jailer बॉक्स ऑफिस पर जमकर कमाई कर रही है। दर्शक फिल्म पर दिल खोलकर अपना प्यार बरसा रहे हैं और थिएटर हाउसफुल चल रहे हैं और अभिनेता फिल्म की सफलता को लेकर काफी खुश हैं। इस बीच थलाइवा राजधानी लखनऊ पहुंचे। उसके बाद Rajinikanth ने प्रदेश की राज्यपाल से लखनऊ में मुलाकात की। फिल्म अभिनेता Rajinikanth जब लखनऊ एयरपोर्ट पहुंचे तो पत्रकारों ने CM Yogi Adityanath से उनकी मुलाकात को लेकर सवाल किया तो उन्होंने कहा कि वो मुख्यमंत्री के साथ फिल्म देखने आए हैं। वहीं जब पत्रकारों ने उनकी फिल्म jailer की सफलता को लेकर सवाल किया तो उन्होंने ईश्वर की ओर इशारा करते हुए कहा कि सब भगवान की कृपा है। वहीं अभिनेता Rajinikanth के साथ फिल्म देखने पहुंचे यूपी के डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य ने थलाइवा की एक्टिंग स्किल्स की तारीफ की और कहा, मुझे jailer फिल्म देखने का भी मौका मिला। मैंने Rajinikanth की कई फिल्में देखी हैं और वह इतने टैलेंटेड हैं कि भले ही फिल्म में ज्यादा कंटेंट नहीं होता है, फिर भी वह अपनी एक्टिंग से फिल्म का महत्व बढ़ा देते हैं।
जिनका विशेष स्थान है श्री Rajinikanth जी का उत्तर प्रदेश आगमन हुआ है। मैं सबसे पहले तो उत्तर प्रदेश में श्री Rajinikanth जी का हृदय से स्वागत करता हूं। वो हमारे राज्य के अतिथि हैं। आज उनके साथ jailer के नाम से बनी हुई फिल्म को कुछ देर देखने का मुझे भी मौका मिला। पूर्व निर्धारित मेरा कार्यक्रम कुछ पहले से तय था, अन्यथा पूरे समय उनके साथ बैठ करके फिल्म को देखता। वैसे मैंने श्री Rajinikanth जी की पिक्चर हॉल में जाकर के नहीं, पीवीआर में जाकर के नहीं, लेकिन अनेक फिल्मों को देखा है। उनकी ऐसी प्रतिभा है अभिनय की कि किसी भी फिल्म में अगर कुछ उसके अंदर दिखाने लायक भी ना हो तो उनकी ऐसी प्रतिभा है कि वो अपनी प्रतिभा से उस फिल्म का महत्व बढ़ा देते हैं। और jailer नाम की यह फिल्म का जो मैंने थोड़ा सा शुरुआती हिस्सा देखा है वह भी बहुत मुझे अच्छा लगा। मन था कि पूरे समय बैठ करके देखूं, लेकिन हम लोग संगठन गढ़े चलो, सुपंथ पर बढ़े चलो, भला हो जिसमें देश प्रदेश का वह काम सब किए चलो, पार्टी का कार्यक्रम था, इसके कारण से मुझे निकल करके बाहर आना पड़ा। मैं उनका स्वागत करता हूं।
बता दें कि 10 अगस्त को सिनेमा घरों में रिलीज हुई jailer ने बॉक्स ऑफिस पर धमाल मचा दिया है। यह फिल्म तमिल, तेलुगु और हिंदी समेत कई भाषाओं में रिलीज हुई थी। हालांकि Rajinikanth इससे पहले साल 2021 में भी उत्तर प्रदेश आए थे। इस दौरान उन्होंने प्रदेश की कुछ लोकेशन पर अपनी फिल्म की शूटिंग भी की थी।